खिद्धो खुंडी ना हीरो दी फिल्म है ना हीरोईन दी इफ फिल्म है ट्रीटमेंट दी इफ फिल्म है डारेक्टर दी जो आप राइटर भी है हेलो दोस्तो हादरा लेके फिल्म खिद्धो खुंडी दा दी कहानी बिल्कुल सिंपल है ते पूरी तरह प्रडिक्टेवल है फते ते हैरी इंग्लैंड वीच रहने ने दोवानू होकी दा जिनून है पर हैरी नहीं चौंदा के फते होकी खिड़े इस दा कारण फते नो भी नहीं पता फिर एक दिन गला जान दी है अनक दी ते खुद हैरी गोरिया नू चैलेंज करदा है के ओ पंजाब आके पंजाबिया नाल होकी दा टूर्नामेंट खिड़न ते पंजाब दी टीम दा कैप्टन होवे का फते अनक दा मैच बढ़ चुके इस होकी दे मैच नू जतन ली हैरी आते फते नू किनना मुश्कला मिच्चों गुजरना पैंदा है एदे वास्ते तो हान नू फिल्म देखडी पवेगी हुन गल कर दियां स्क्रीन पले दी फिल्म दी शुरुवात हलकी फुलकी है थोड़ा जया रोमेंस थोड़ी जी कॉमेडी आते बिना कोई ज्यादा टाइम खराब की ते फिल्म सिद्धी अपने मुद्दे ते आ जान दी है लेकिन इस तो बाद फिल्म लगातार स्लो हुन दी जान दी है ते इंटरवल तक आं जंदा थल्य जीव दब के एक-एक सीन दिखंडी मजबूर हो जान दी हो फिल्म दा क्लाइमेक्स होन तक दियां पंजाबी फिल्म विच्चो सब तों बेहतरीन है पावें अंत पता हुंदा है पर आखरी फ्रेम तक दर्शक सो चंडी मजबूर हो जान दा के उन हो येग की अग्गे वद्धियां डायरेक्शन वाल जिवें के मैं शुरुवात विच क्या है ए फिल्म डायरेक्टर दी है स्पोर्ट्स वालियां बहुत सारियां हिंदी आते हॉलिवड फिल्मा असी देख चुकियां खास करके चकदे इंडिया ते स्पीडी सिंग्स पंजाबी विच कबड़ी हुते हुटे वे फिल्मा बंड चुकियां ने इते खास दिकर करना बंड़ है कबड़ी वन सगें दा खिदो खुंडी विच इनना सारियां फिल्मा दा परबाव किते नजर हुँदा है जो इस फिल्म नो इना तो डिफरेंट बनाओ दा है ओ है इस दा ट्रीटमेंट जट जेम्स बॉन्ड तो ही रोहित जुगराज दे फिल्म मेकिंग ने मेनू परबावित कीता सी सरदार जी सीरिस दिया कमजोर कहाणिया करके निराशा हुई अते खिदो खुंडी दी शुरुआत ने भी लगपग उदास कीता पर फिल्म दा आखरी अदा कंटा सारे तोने तो दिंदर रोहित जुगराज ने ना सिर्फ होकी दी टेकनीक अते गेम दे रूल्स नू बारी की नाल समझे है बलकि सिनमा दी पाशा विच उनना नू इन्नी सफाई नाल पेश कीता है के दर्शका लिए फिल्म एक रोमाचक लाइव मैच बढ़ जान दी है खासकर संसारपूर्तों होकी दी काड कड़े जान दा इत्हास उनना ने इस तरह अपने किरदारां दिराही पर दिते उतारिया है क्यों फिल्म नू पार्टी हाकी दा सांबन योग दस्ता विच बना दिन दा है जदो कहानी दा अंत पहले ही पता लग जान वड़ा हुए ता डारेक्टर ले अंत तक दर्शक नू बनने रखना बहुत मुश्कल होंदा है लेकिन रोहित जुगराज ने इस तरह लगातार क्राइसिस क्रेड के तेहन ओ उनना दी फिल्म कारी दी प्राप्ती है दो में स्क्रीन प्ले लेक का अते डारेक्शन दी दाद देनी बढ़ दी है सुर्मीत मावी ते जतिंदर लाल दे डायलोग खेड अते मनुखी पामनावा नाल लबरेज ने गाल कार्दियां एक्टिंग दी इस मामले विच इस फिल्म दा हीरो है मानव विज महबत, गुसा, पाइचारा, पच्चतावा, जनून, जुजारूपन, लेडर्शिप, हर एक पावना उस दियां अक्खां विच्चों बोल दी हुई नजराओ दी है लंबे अर्से बाद अजेहा करेक्टर रूल पंजाबी फिल्म विच देखनों मिले आया जेड़ा पूरी फिल्म नू अपने मोड़ें होते चुक देए बस उनना दी पंजाबी दा लेजा अते हींदी मिक्स शवदावली रटक दीए रंजीत बावा बौती थावे रंजीत बावा ही लग देए कुछ इमोशनल सीन्स विच ओपर वाव छटदेए डारेक्टर ने कैलिवर मताबक उस्तों ठीक ठाक कम ले लिया है मेंडी तक खड़दा हस्पताल विच मानव विजनल एंकाउंटर वारा सीन जबरदस्त है एलनाज नोरोजी पंजाबी फिल्म विच अचानक इंगलेंड तो आ गई एक बार भी डॉल वरगी लग दी है बाकी दी स्पोर्टिंग कास्ट आपनी मौजूदगी दा एहसास कराउंदी है दोवें कमेंटेटर टेंशन दे महौल विच हास्यां दा तड़का लौंदे ने जतिंदर कौर दा छोटा जयरोल डूंगा परवाब छड़दा फिल्म दा ज्यादा तरह हिस्सा हौकी दे मैदान विच शूट होया है जिसनू संदीब पाटिल ने कैमरे राही बखुब भी उतार है राजू सिंग दा बैग्राउंड स्कोर फिल्म दे महौल नू होर वी दमदार बना दा पारत है सरावत दी कट्टू काट्टे डेटिंग क्लामेक्स नू जानदार बना देंदी है काश उना नू फिल्म दे शुरुआती से विच वी एन्नी खोलनल कम करन्दा मौका मिले आंदा फिल्म दा म्यूजिक सिचुएशन दे सावनाल ठीक ठाक है पर कोई पक्की छाप छडनवाडी गाल नहीं है सुखविंदर सिंग दे आवाज विच वतना गीत चोश दिवंदा है पर उस दी ओवरडोज किती गई है शांदा ट्रीटमेट अते जांदार क्लाइमेक्स ले इस फिल्म नूँ मैं दे रहे हैं पांच विच्चों टाइस्टार अनुए फिल्म रिविव चंगा लगा ता लाइक जरूर करना यादना दोस्ता नाल शेर करना अपना फीडबैक कमेंट स्विच देना तो हड़ा हक है इस हक दा इस्तेमाल करना ते जिना ने हाले तक चैनल सब्सक्राइब ने किता हुने फटाफट कार लो यार कोई पैसा थोड़ी लगदा ना पदेओ लाल बटन सब्सक्राइब वाड़ा एक होर फिल्म दे रिविव ना फेर आवांगा तब तक ले गुडबाई